तो है एवरीवन गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया से होंगे। काफ़ी लेट हो चुका है। एक्चुअली मौसम थोड़ा चेंज हो रहा है, इस कारण काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है। तो मौसम ख़राब होने की वजह से देख सकते हैं गाड़ी पे कितना सारा भूसा उड़ के इस पे आया है, इस यहाँ की भूसा। रात में लगभग आठ बजे के करीब काफ़ी ज़्यादा आंधी आया और बारिश के साथ, पहले तो आंधी आया, फिर बारिश आया। बारिश आने की वजह से थोड़ा रुका नहीं, बारिश नहीं आती तो बहुत ज़्यादा आंधी थी और उसके कारण काफ़ी नुकसान हुआ है। उसका प्रभाव आपको इस तरफ देखने के लिए मिल रहा है, हर तरफ आपको भूसा भूसा देखने मिल रहा है। एक्चुअली अभी तो प्रोसेस चालू ही था, उस पर कुछ भूसा हमने खरीदा था तो वो कल भी डाला डाला गया है। तो हमने सोचा था प्लास्टिक मंगवा कर उस पर डाल दिया जाए। तो आज के इस video में मैं बात करने वाला हूँ अपनी नई वाली गाय बछड़ी जो बच्चा जन्म दी है उसके बारे में, और दूसरी जो एक और शीतल है उसका जो टाइम नजदीक आता जा रहा है और थन काफी बढ़िया बना रही है उस पर। उससे पहले कहूंगा अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको इस तरह का video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। उससे पहले एक चीज और बताना चाहूंगा, अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं तो मात्र मुरादाबाद में एक ऐसा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खुला है जहां पे आप तीन महीने की ट्रेनिंग लेके आप एक अच्छा अनुभवी फार्मर बन सकते हैं। गाय पालना चाहते हो या सर्टिफिकेट के लिए, सर्टिफिकेट से बहुत सारे फायदे होते हैं, जैसे कि आप अगर गवर्नमेंट से कोई भी जॉब निकलता है वेटनरी में नीचे दर्जे का, तो आपको वहाँ पे नौकरी मिल सकती है। तीन महीने की ट्रेनिंग में आपको प्रैक्टिकल, थ्योरी सभी चीज़ बताया जाता है। मुरादाबाद में ये रेलवे स्टेशन से लगभग तीन किलोमीटर दूरी पे ये स्थित है। आपको गवर्नमेंट से टाई अप है और गवर्नमेंट से एक सर्टिफिकेट दी जाती है। तीन महीना जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाएगा, इसका कुछ चार्ज होगा, रहना खाना आपको दिया जाएगा काफ़ी बढ़िया फैसिलिटीज़ के साथ। किसी तरह का कोई दिक्कत आता है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर या फिर मेरा नंबर है तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। अभी तक वहाँ पे हमारे बिहार, झारखंड, यूपी जो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, हमारे व्यूअर्स, हमारे चैनल को देखकर लगभग सौ दो सौ बच्चे ट्रेनिंग ले चुके हैं और बहुत सारे लोगों का कमेंट रहता है, पर्सनली मुझे पूछते हैं कि आज़ाद भाई कैसा रहेगा आपका पर्सनली, तो मैं बताना चाहूँगा वहाँ पे किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे लोगों ने सीखा है और अच्छा सीख रहा है वहाँ से। तो आप भी अगर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप बेझिझक ले सकते हैं। आप video में नंबर दे दे रहा हूँ ताकि आप उनसे संपर्क करके पूरी जानकारी ले सकते हैं कि क्या चार्ज होगा, कैसे रहना होगा और क्या पूरा मतलब ए टू जेड उनसे इंक्वायरी आप ले सकते हैं। काफ़ी शानदार बछड़ी को जन्म दिए है हमारी बछड़ी ने, जो कि आपको सामने से दिख रहा है ब्रीड कितना ब्रीड में है वो आपको क्लियरली पता चल रहा होगा। यहाँ पे हल्का सा ये जो डाउन देख पा रहे हैं, ये हल्का डाउन, हल्का सा माइनस, माइनर माइनर बोल सकते हैं, हल्का दिख रहा है। वो भी आगे फ्यूचर में कितना बन के आता है वो पता चलेगा आगे। आ, थोड़ा कचरा video में आज ज़्यादा देखने के लिए मिल सकता है इस साइड में, क्योंकि अभी भुटन का काम स्टार्ट है और भुटन का कहना है कि थोड़ा मेहनत ज़्यादा पड़ रहा है ये बारिश वारिश की वजह से। अभी आज दूसरा दिन है तो इसके बाद से हम लोग इसका फीडिंग का चार पाँच दिन बाद से काफ़ी स्टार्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि केमिन कम केमिन से ही प्रीमिक्स बनवाए हैं हम लोग। तो हो सकता है कि चार पाँच दिन बाद से स्टार्ट हो, तो इसका काफ़ी स्टार्टर भी मंगवाना है और मंगवा कर फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे। अभी देख सकते हैं यहाँ पे इसको जबान चाट रही है, क्योंकि ये नई नमक मट्टी चाटने से इसको प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसको बंधवाना पड़ेगा उस साइड में। तो हम लोग बात कर रहे थे एक इस रेड वाली बछड़ी की और सेकंड में यहाँ पे शीतल की। शीतल का जो है हम लोग प्रीमिक्स अभी दे रहे हैं प्रेग्नेंट वाला, प्री और पोस्ट आता है, तो फर्स्ट वाला प्री दे रहे हैं और पोस्ट इसका स्टार्ट हो गया है इस रेड वाली का। बच्चा देने के बाद का जो हम लोग ट्रांजैक्शन फीड बनवाए थे वो अलग था और बच्चा देने का पहले का वो अलग था, तो इसका बाद वाला स्टार्ट हो गया और इसका पहले वाला चल रहा है। कितना बहुत बढ़िया ये भी थन बना रही है। पिछले बार जो आपने थन इसका बनावट देखा था वो काफ़ी बढ़िया था। देखते हैं पिछले बार से इस बार ज़्यादा बनाती है या कम। मुझे जहाँ तक उम्मीद है थन चाहे जितना भी बनाए पिछले बार से ज़्यादा इसका दूध आने वाला है, क्योंकि पिछले बार इससे कहीं दुबली ज़्यादा थी, इस बार वेट में ज़्यादा है। इस बछड़ी की बात करें तो यार एक प्रॉब्लम आया है, मैं एक्चुअली मट्टी पे इसको निकालना नहीं चाह रहा था, मैं यहीं पे थोड़ा सा जगह जो है बनाकर यहीं पे मैं सोच रहा था कि काविंग करवाऊँ, लेकिन बहुत सारे लोग वीडियो में भी बोले और मेरे उस्ताद तो आके चिल्लाई नहीं लग गए और उस्ताद ने ही बाहर निकलवा दिया था इस बछड़ी को। और बाहर निकलवाने की वजह से थोड़ा मट्टी का जो एरिया हम लोग का है वो थोड़ा टाइटपन है और वहीं पे पेशाब साहब की वजह से या पता नहीं क्या इसका पैर जो है यहाँ से जो है ये वाला पैर यहाँ पे यहाँ पे ये पैर रख नहीं रही है और इसमें किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है, ये तो जैसा है आगे का उसी तरह का पीछे है और यहाँ नहीं रखने की वजह से इसको पता नहीं क्या हो गया है, ये पूरा इसको दर्द भी नहीं है, यहाँ देख सकते हैं, और इसमें भी कुछ नहीं है, तो इसमें भी कुछ नहीं है और ये वाला दर्द के वजह से पैर रख नहीं रही है और ये अब नहीं तो अब तक के ये बछड़ी उठ जाती, पता नहीं क्या हो गया इसको, पता नहीं किस टाइप का इसको लचक हो गया है, तो उठाना पड़ता, उठाता हूँ फिर आप भी देख पाएंगे और हो सकता है कि कोई इसका क्या हुआ है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कैसे ये हो गया वो समझ में नहीं आ रहा है। उठ उठ, यहाँ पे देखना आप देख रहे हो ये पैर जो है बराबर रख नहीं पा रही है, यहाँ से ये घूमना चाहिए। आ, ये देखो, ये देखो, पता नहीं क्या हो गया है, यहीं पे इसको कहीं ना कहीं दर्द है और नहीं रखने के वजह से दिक्कत हो रहा है, इसको उठ बैठ करने में प्रॉब्लम हो रहा है। खाना भी थोड़ा कम खाइए, हाँ यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, खाना भी थोड़ा कम खाइए। तो यार ये समस्या हुआ है इसके साथ, देखते हैं कितना दिन में सही होता है। और दूध की बात करें तो इसका दूध आज शायद पूरा निकाला है, पूरा मीन्स ज़्यादा करके निकाला है, तो लगभग बच्चा उच्चा पिलाने के बाद तीन के जी के करीब में दूध था। और इसके बांट में थोड़ा सूजन आपको देखने मिल रहा है आगे साइड में, ये वाले में और पीछे तो बिल्कुल सूजन कम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। बहुत बढ़िया, सूजन नहीं होना चाहिए। इसका सबसे बड़ा वजह है जो है वो जो हमने प्रीमिक्स की बात की थी वही। तो आगे साइड में भी यहाँ पे आपको मैं दिखाऊं, दर्द की वजह से वो पैर आगे पीछे कर रही है और बैठने में भी इसको प्रॉब्लम हो रहा है। मैं वीडियो में उठाना चाह रहा था, और लचक बोलते हैं शायद उसको, वो लचक टाइप का हो गया है, वो कुछ समझ में नहीं आ रहा है इसका क्या किया जाए। डॉक्टर साहब आने वाले हैं, देखते हैं। और रही बात उसका दर्द का, दर्द का दिया जाए विस्प्रेक शायद मंगवाना पड़ेगा, विस्प्रेक हमारे पास ख़त्म हो गया है तो वो मार के देखेंगे। और रही बात अब इस गाय की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, उठ उठ, उस्ताद ने जो बोला था कि बच्चा देने से पहले डिस्चार्ज करेगी, ज़्यादातर ज़्यादा डिस्चार्ज करेगी, तो इस तरह का डिस्चार्ज जो आप देख रहे हो ये डिस्चार्ज रहेगा तो बछड़े को ज़्यादा मतलब चांस होता है जन्म देने का। बछड़ा जन्म देती है या बछड़ा, इसका भी हो सकता है कि दो दिन के अंदर अंदर ये भी बच्चा दे दे। पुट्ठा आपको डाउन देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यार मज़ा कब आता है पता है, जब सब कुछ सही हो जाए ना, मतलब ये अभी देखो पैर के वजह से वो थोड़ा खाना वाना कम खा रही है, ये थोड़ा समस्या आ रहा है, और मौसम के वजह से पागलपन हो गया है, लाइट का प्रॉब्लम हो रहा है, लाइट नहीं है, लाइट है तो वोल्टेज नहीं है, मतलब ये थोड़ा दिक्कत के वजह से माइंड डिस्टर्ब हो जाता है, और कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थन का बनावट काफ़ी बढ़िया, नस वगैरह आपको देखने मिल रहा है। नस जो दिखता है ना, ये विटामिन एच का कमाल है। प्रेग्नेंट के टाइम में जब आप लास्ट टाइम चल रहा है और विटामिन एच इसको भरपूर मात्रा में मिलेगा तो काफ़ी बढ़िया ऑर्डर बनाएगी और नस वगैरह सब क्लियरली दिखता है। विटामिन एच हमारे पास का जो है वो ख़त्म हो गया है पाउडर फॉर्म वाला, लेकिन हम लोग जो प्रीमिक्स डलवाए हैं उसमें लगभग 100 ग्राम पाउडर डाला हुआ है लगभग 6 केजी में, तो ये बहुत बढ़िया है। और लिक्विड का के मात्रा में पाउडर फॉर्म का जो विटामिन एच होता है काफ़ी बढ़िया होता है, जो कि ये प्रशांत जी के पास उपलब्ध है। तो ये चीज़ें हर एक चीज़ जो हम लोग यूज़ करते हैं, चाहे प्रीमिक्स के अंदर या फिर फीड के अंदर या फिर आपका ट्रांजैक्शन प्रीमिक्स के अंदर जो भी है, तो मतलब एक रेगुलरली हर वो चीज़ को यूज किया जा रहा है जो बड़े बड़े फार्मर यूज़ करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम तो होगा, प्रॉब्लम बड़े बड़े फार्मरों के साथ भी होता है, क्योंकि इसको भी बोला जाता है कच्चा बिजनेस है। आ, कब किसके साथ फार्म पे क्या हो जाएगा कोई नहीं जानता, तो इस तरह का दिक्कत होता है। दिक्कत मीन्स जैसे कि वो पैर का लचकपन जो मैंने बोला वो लचक गया है, और कल से न्यू वाली गाय को हल्का फीवर आ गया है, तो ये सब जो दिक्कत है ये सब तो झेलना पड़ेगा यार। आ, मौसम चेंज हो रहा है तो उससे के वजह से भी फीवर आ सकता है। अभी इसकी बात करें तो ज़्यादा फीवर नहीं है, लेकिन खाना पीना थोड़ा है इसको अभी भी फीवर है। इस तरह से मैं, मैं चेक नहीं करना है, लेकिन एक अंदाज के वजह से मैं बता रहा हूँ। थर्मामीटर आपको लगाना है 102, अभी ऐसा जैसा कि अभी का मौसम है 102 से हल्का फुल्का थोड़ा बहुत ज़्यादा है तो फीवर नहीं होगा। जैसे जैसे मौसम का टेम्परेचर में अगर एक खूब हाई गर्मी है तो लगभग 103 होता है, इसके प्लस है तो जाहिर सी बात है उसको फीवर है। तो इसको फीवर है, इसका कल फीवर का भाई मैं था नहीं, मैं तो कहीं निकला हुआ था, भाई ने इसको दवा वगैरह दिया है, लेकिन फिर से अभी ऐसा लग रहा है कि इसको वापस रिटर्न फीवर आ चुका है। ये वाली गाय पहले से ये, ये सही, ये खराब हुई, यानी इसको, इसको खाना पीना कम हुआ तो वो वाली गाय बढ़िया खाने लग गई। तो मतलब ये क्या मालूम क्या समझ में नहीं आता है। मौसम चेंज होने से ये सब प्रॉब्लम फार्म पे आते रहता है। और फार्म पे मौसम चेंज होना और दूसरा एक चीज़, आप बांध के गाय को रखते हैं तो थोड़ा प्रॉब्लम आता है, और खुली गाय में ज़्यादा स्वस्थ महसूस करती हैं और मट्टी वगैरह पे बैठती हैं आराम से, तो वहाँ पे दिक्कतें कम आता है। बछड़ियों की बात की जाए तो हीट में नहीं आई ये कोई भी बछड़ी, और ये वाले को इंसेमिनेशन हमने एक बार कर दिया, चालीस एक सौ बीस हमने लगवाया है इसमें डेनमार्क का, अभी दो चार दिन पहले, इसके बच्चा देने से एक दिन पहले इसको इंसेमिनेशन करवाया। तो इंसेमिनेशन इन लोगों को कब होगा वो समझ में नहीं आ रहा, देखते हैं कितना दिन और वेट करवाएगी ये तीनों बछड़ियाँ। इस पे ही नाज था, नाज मीन्स आप समझ सकते हो, इस पे ही भरोसा था कि ये तीन बछड़ी प्रेग्नेंट हो जाती तो थोड़ा सा आगे फ्यूचर हम लोग का बढ़िया होता। लेकिन चारों के चारों, जैसे ये तो इंसेमिनेशन सेकंड टाइम हम लोग करवाए तो अभी तक कंफर्म नहीं हो रहा है कि कब किस दिन प्रेग्नेंट मानेगी। और ये तीनों भी अगर चारों प्रेग्नेंट हो जाती तो ज़्यादा मज़ा आता, और एक बछड़ी ने तो बच्चा दे के मन खुश कर दिया है, तो उसका पैर का जो दर्द है वो थोड़ा सही हो जाए तो मज़ा ज़्यादा आएगा। दूध की कैपेसिटी की बात करें तो दूध यार एक्चुअली अभी दूध लेना भी नहीं चाहिए, एक महीना कम से कम, एक महीना दूध पे जाना ही नहीं चाहिए। आपको जितना दूध दे दे रही है उतना ही दूध उतना ही दूध लीजिए इससे। इसको ज़्यादातर जैसे जब बच्चा देती है तो लोग हम लोग में बोलते हैं ऐसा कि मतलब दाना नहीं देना है, चोकर नहीं देना है, मीन्स कम खिलाना है या पानी नहीं देना है। तो ऐसा हमने देखा है कि बाहर के फार्मर पानी वगैरह सब कुछ देते हैं, ऐसा नहीं है कि पानी वगैरह नहीं देते, देते ही हैं। लेकिन अभी हम लोग पानी वगैरह सब कुछ दे रहे हैं, बट इसको हम लोग एक चीज़ फीड जो है, दूध करने वाली दाना जो होता है वो नहीं देना है, ताकि ज़्यादा दूध पे आप दो चार दिन बच्चा दिए हुए हुआ या बीस दिन बच्चा दिए हुए हुआ और इसको तुरंत दूध पे ले लिया जाए, ऐसा नहीं करना चाहिए। आ, इसका लीवर भी थोड़ा मुझे ऐसा लगता है कि कमज़ोर, इसको लीवर टॉनिक स्टार्ट करना होगा। दूध पे जो है एक महीने के बाद इसको अभी हम मुझे ज़रूरत ज़्यादा इसकी साइलेज को साइलेज देना चाहिए, हरा चारा देना चाहिए, चोकर एक दो के जी देना चाहिए। पूरे दिन का लगभग मैं समझता हूँ कि बड़े फार्मर की बात करें तो साइलेज ज़्यादा जितना ज़्यादा खिलाते हैं और लगभग दिन का तीन चार के जी दाना देते हैं। और जब वो हाई मिलकर वाली को भी आठ दस के जी उन लोग दाना देते हैं। तो उस तरह से तो हम लोग नहीं करते, लेकिन इसको हम लोग लगभग चार के जी पाँच के जी के अंदर अंदर चोकर और दाना मिलाकर चार के जी पाँच के जी के अंदर पूरे दिन का देंगे अभी। और हरा चारा तो उतना उपलब्ध नहीं है हमारे यहाँ, इस वजह से थोड़ा प्रॉब्लम आता है। हरा चारा की बात करें, हरा चारा या साइलेज की बात करें तो ये सभी चीज़ें टीएमआर में जो मिक्स होकर मिलता है उसका खाने का मज़ा और हमारे यहाँ जो हम लोग ऐसे ही दे देते हैं उसका मज़ा काफ़ी फ़र्क पड़ता है, इस वजह से हमारे यहाँ थोड़ा प्रॉब्लम आता है। तो देखते हैं कितना आगे दूध पे ये कितना आती है, वो बहुत बड़ा चैलेंज होगा हमारे लिए। सबसे पहले अभी तो चैलेंज ये है कि उसका पैर जितना जल्दी हो सके सही हो जाए, ताकि ये बढ़िया से खा सके और बढ़िया से स्वस्थ रह सके। जो भी होगा आगे video में आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। कैसा लगा video हमारा कमेंट में ज़रूर बताएं। Video बढ़िया लगा हो तो लाइक तो शेयर बनता ही है। Thanks for watching.